खींवसर उपखंड क्षेत्र के बावंडा थाना क्षेत्र के माणकपुर निवासी महिपाल ने थाना स्टाफ पर मारपीट और करंट के झटके लगाने का लगाया आरोप तथा एसपी को नामजद शिकायत करवाई दर्ज। नागौर में सोमवार को जिला मुख्यालय पर भी किया गया प्रदर्शन। माणकपुर के ग्रामीणों ने नागौर एसपी ऑफिस के बाहर धरना देकर जताया विरोध। इस दौरान पीड़ित ने बताया कि सोमवार को मुंडवा वृत्ताधिकारी धन्नाराम ने लिए हैं बयान। थानेदार व स्टाफ द्वारा उस पर राजीनामा करने का बनाया जा रहा है दबाव। पीड़ित ने ज्ञापन में बताया कि थाना अधिकारी, हेड कांस्टेबल सहित अन्य नामजद कांस्टेबल ने बारी बारी से उसके साथ गंभीर मारपीट करते हुए तस्करी करना कबूल करवाने के लिए किया टॉर्चर। इसके बाद शराब बेचने का झूठा मुकदमा दर्ज कर जेल भिजवाया। घायल पीड़ित को शनिवार को जेएलएन अस्पताल में करवाया गया था भर्ती। वहीं रविवार को परिजनों ने एसपी के बंगले के बाहर किया था प्रदर्शन। पीड़ित ने बताया कि शनिवार को जब वह जेल से जमानत पर बाहर आया तो सीधा एसपी को शिकायत देने पहुंचा, परंतु एसपी नहीं मिले। इसके बाद जेएलएन अस्पताल जाकर करवाया इलाज। उसने बताया कि वे गांव में एक दुकान पर करता है काम। वहां अचानक बावंडा पुलिसकर्मी आए और जीप में जबरदस्ती बैठा कर ले गए तथा झूठा शराब तस्करी का केस बना दिया।
नाम महिपाल है और मैं माणकपुर का रहने वाला हूँ। गत चार तारीख को मेरे साथ मारपीट हुई। मैं अपने डेयरी पे दूध ले रहा था तो मुझे ज़बरदस्ती पुलिस वाले आए और उठा करके लेके चले गए। थाने के कैमरे बंद करके मेरे साथ बहुत बुरी तरह से मारपीट की और सभी पिए हुए थे, जिनमें।
थांवला के निकटवर्ती ग्राम करकेड़ी में स्थित एक कच्चे मकान में आग लगने से पूरा परिवार दुर्दशा का हुआ शिकार, जिसमें सब कुछ जलकर हुआ राख। ग्राम करकेड़ी से तीन किलोमीटर दूर नाथों की ढाणी में कच्चे झोंपड़े में रहने वाले 16 वर्षीय बालक रमेश नाथ अपनी बूढ़ी मां और नन्ही भांजी के साथ रहता था। परिवार पर दुखों का पहाड़ पहले से ही था कि अब आगजनी ने सब कुछ छीन लिया। दो वर्ष की आयु में पिता की मौत और कुछ समय पहले बड़े भाई की मौत हो जाने के बाद इस बालक पर ही थी घर की पूरी जिम्मेदारी। अब दुर्घटना के बाद हालत हो गई है गंभीर। इसे लेकर की जा रही है जन सहयोग की अपील। आसपास के क्षेत्रों से कई समाज सेवियों ने आगे आकर सहयोग का बढ़ाया हाथ। आपसे भी विनम्र अपील है कि परिवार को आर्थिक रूप से मदद करें। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे सहयोगी थांवला पत्रकार चंद्रशेखर शर्मा से भी संपर्क कर सकते हैं। और आर्थिक सहायता के लिए समाज सेवियों ने परिवार के अकाउंट को डिजिटली फ़ोन पे और गूगल पे से भी जुड़वा रखा है, जहां पर भी आप अपनी आर्थिक सहायता दे सकते हैं।
भैया बहन भाई हूँ छोटी बहन ही यारी के मां दुख पड़ गयो अट मैं ले इन्हें फिर भी परमात्मा ने दुख दिए जा रही है। खाबा पीबा कोई साधन नहीं है। खूब ही करना कोई भी चीज़ को साधन हो जो सब नष्ट हो गयो कुरकुरा उनको टाइम पास कराई बेचारी क्या भी करेगी फिर भी परमात्मा के दियो और जो भी लोग है जो किए देख दिखा दिया अगर इनको सहयोग करे आप जो भी सहयोग हुआ है सभी जो सहयोग दे।
थांवला पुलिस ने अपहरण के प्रकरण में प्रभावी कार्रवाई करते हुए मुख्य आरोपी और उसकी सहयोगी महिला को किया गिरफ्तार। उसके कब्जे से अहमदाबाद से नाबालिग बालिका को पहले ही कर लिया गया था दस्तयाब। बीते तेईस नवंबर को आरोपी एवं उसकी महिला सहयोगी ने बेला फुसलाकर नाबालिग बालिका को भगा लिया था अपने साथ। नाबालिग के पिता द्वारा थाने में दी गई रिपोर्ट के आधार पर पुलिस ने विशेष टीम गठित करते हुए मुखबिर की इतला और गोपनीय सूचना के आधार पर 28 नवंबर को अहमदाबाद से नाबालिग को किया था दस्तयाब तथा बाल कल्याण समिति के समक्ष पेश करते हुए माता पिता को कर दिया था सुपुर्द। अब आगे की कार्रवाई में आरोपी कैलाश गुर्जर एवं उसकी सहयोगी संपत्ति उर्फ गोपी को भीलवाड़ा जिले से किया है गिरफ्तार। मकराना शहर के बोरावड़ रोड स्थित शिवा मार्बल के सामने आज भारतीय जनता पार्टी की जन आक्रोश महासभा का होगा आयोजन। विधायक रूपाराम मुरावतिया के नेतृत्व में पार्टी के पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं ने उपखंड क्षेत्र के लोगों से सभा में पहुँचने के लिए किया है संपर्क। सभा में राजसमंद सांसद दिया कुमारी, श्रीनगर सांसद निहाल चंद मेघवाल, चोमू विधायक रामलाल शर्मा सहित जिले के विधायक, पूर्व विधायक एवं अन्य पदाधिकारी भी रहेंगे मौजूद। नागौर जिले के रूण गांव के निकट सैनणी के रक्तवीर कर्नल शिव सिंह के सौवें जन्मदिवस के मौके पर मीडिया कर्मी एवं समाजसेवी के साथ साथ जिला शांति समिति के सदस्य पत्रकार फखरुद्दीन खोखर को किया गया सम्मानित। इस मौके पर कर्नल शिव सिंह एवं उनके परिजनों ने माला साफा पहनाकर किया सम्मान। नागौर शहर में 180 बच्चों को पिलाई गई सुवर्ण प्राशन औषधि। संस्कृति आर्य गुरुकुलम राजकोट के तत्वाधान में नागौर शहर में जन्म से 15 वर्ष तक के बच्चों के लिए विशेष शिविरों का आयोजन कर विभिन्न केंद्रों के माध्यम से 180 बच्चों को किया गया लाभान्वित। मकराना नगर परिषद की पार्षद निर्मा परेवा ने जिला कलेक्टर पीयूष समरिया को पत्र लिखकर शिक्षा कौशल विकास योजना के तहत लंबित आवेदनों पर ध्यान आकर्षित करने की कही बात। उन्होंने बताया कि शिक्षा कौशल विभाग के माध्यम से कक्षा पाँच में उत्तीर्ण करने के पश्चात नियमित अध्ययन के लिए विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति के रूप में मिलने वाली आर्थिक सहायता अब तक श्रमिकों के पात्र संतानों को नहीं मिली है।
जिले में इस मकर संक्रांति पर्व पर चाइनीज मांझा के इस्तेमाल पर लगा दी गई है रोक। अगर कोई चाइनीज मांझा बेचते या उपयोग करते पाया गया तो उन्हें जेल भी जाना पड़ सकता है। उल्लंघन करने पर भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ अट्ठासी के तहत होगा दंडनीय अपराध तथा नियमानुसार कार्रवाई करते हुए चलाया जाएगा विशेष अभियान। लोक स्वास्थ्य, मानव सुरक्षा एवं पशु पक्षियों की जान के खतरे को ध्यान में रखते हुए पतंगबाजी के लिए प्रयुक्त होने वाले धातु के मिश्रण से निर्मित चाइनीज मांझे के उपयोग पर जिला मजिस्ट्रेट ने अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए 31 जनवरी तक जिले में निषेधाज्ञा लागू की है। चाइनीज मांझा धारदार होने के साथ साथ विद्युत का भी सुचालक होता है, जिसके उपयोग से जान माल का बना रहता है खतरा। जिला कलेक्टर ने सुबह छः बजे से आठ बजे तथा शाम पाँच बजे से सात बजे तक पतंग उड़ाने पर भी लगाया है प्रतिबंध।
यह है न्यूज़ 21 Rajasthan नागौर जिले और Rajasthan का सबसे विश्वसनीय एवं तेजी से बढ़ता न्यूज़ पोर्टल।